हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसी ट्रिक लेके आया हूँ। उस ट्रिक से ये होगा कि आप किसी भी फोटो के अंदर आप कोई सी भी फाइल हो वो आप हाइड कर सकते हैं, कोई भी उसे देख नहीं पाएगा कि उस फाइल के अंदर क्या चीज़ है। जैसे कि मेरे पास ये वाला फोटो है, तो इस ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक फोटो दिखाई दे रहा है, मगर इस फोटो के अंदर कितनी सारी वीडियोस हैं, कितनी सारी फाइल्स हैं, कितने सारे मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं, वो आपको दिखाई नहीं देंगे। तो ये कैसे होगा, तो फिर चलिए फिर शुरू करते हैं। अभी मेरे इस फोटो का साइज कितना है आप देख सकते हैं, साइज कितना आ रहा है यहाँ पर 20.8 KB, 20.8 KB। आपको यहाँ पर एक्सटेंशन दिखाई दे रहे होंगे हर किसी के, डॉट एम पी फोर, जे पी जी और पी डी एफ। अगर आपके कंप्यूटर में ऐसी नहीं दिखाई देते हैं तो आपको क्या करना है, व्यूज में जाएंगे तो फाइल नेम एक्सटेंशन पर आप क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपके सामने J P G, P D F, dot M P four जो भी आपकी फाइल होगी उसका एक्सटेंशन आपको दिखाई देने लगेगा। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, जैसे ये मेरे पास फोटो ओपन हो रहा है और इस फोटो के अंदर ये सारी की सारी फाइल क्या हो जाए, हाइड हो जाए। तो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले हमें अब करना क्या है, आपको सर्च करना है CMD। CMD पर आपको ओपन करना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको ध्यान रखना है कि आपके सामने क्या आना चाहिए, CMD 32 लिख के आना चाहिए। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, CD फॉरवर्ड स्लैश, इसको करेंगे मिनिमाइज। फोटो पर हमें क्या करना है, राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज को ओपन करना है। इस वाली पूरी लाइन को हम करेंगे कॉपी, बस सी कॉलन और बैक स्लैश को हम क्या कर देंगे, छोड़ देंगे। हमने पूरी लाइन क्या कर ली, कॉपी। यहाँ पर लाके हमने कर दिया पेस्ट। अब इसके बाद सीधे एंटर।
अब इसके बाद आपको बस एक छोटा सा काम करना है, बस इतना सा कर दिया। अब आपको ये सारी की सारी फाइल, एक सॉफ्टवेयर आता है जिसका नेम है विन आर ए आर, तो यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा है ऐड टू आर्काइव, इस पर आपको क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जो भी नेम देना चाहते हैं वो आप नेम दे दीजिए, जैसे मैंने यहाँ नेम दे दिया बी, ओके ओके कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो मेरे सामने क्या लिख के आ रहा है, B dot R A R file, B dot R A R file आ गई। अब इन सारी फाइल की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, अब इन्हें हम क्या करना चाहें, डिलीट कर सकते हैं। तो मैंने डिलीट कर दी। अब बचा हमारे पास फोटो और एक ये आर ए आर फाइल। अब इन दोनों को हमें क्या करना है, मर्ज करना है। तो मर्ज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सी एम डी अपना चलो ओपन करते हैं। तो सी एम डी ओपन करने के बाद बस आपको एक छोटी सी कमांड बस वो आपको टाइप करनी है, copy space forward slash B space आपके उस फोटो का name A dot J P G, आपका कौन सा फोटो है वो, उसका नेम और उसका एक्सटेंशन यहाँ से आप देख सकते हैं। और जो अभी हमने एक आर ए आर फाइल बनाई थी उसका नेम और उसका एक्सटेंशन, तो हमें इसके बाद लगाना है प्लस, फिर उसके बाद देना है space B dot R A R, फिर दोबारा से एक बार हमें टाइप करना है ए डॉट जे पी जी, इसके बाद सीधे एंटर, तो हमारे पास ये मैसेज आ जाता है। इसके बाद हम करेंगे सी एम डी को क्लोज। अब इस वाली आर ए आर फाइल की भी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। आपने अभी थोड़ी देर पहले देखा था इस फोटो का साइज कितना था, 20.8 के बी, और अब कितना हो चुका है, 9.77 एम बी। मैं इसको भी हटा देता हूँ यहाँ से, इसको मैंने कर दिया डिलीट। उस आर ए आर फाइल की हमें कोई ज़रूरत नहीं थी, हमें तो सिर्फ अपना फ़ोटो चाहिए था। जैसे कि अगर आप यहाँ से व्यू वाले ऑप्शन से फाइल नेम एक्सटेंशन को आप हटा देते हैं ना, तो आपके इस पर जब क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के आपके सामने क्या मिल रहा है, एक फ़ोटो मिल रहा है, फोटो दिखाई दे रहा है आपको। अगर मैं इस फोटो को रीनेम करूंगा तो रीनेम नहीं हो पाएगा, क्योंकि मुझे तो इसका एक्सटेंशन चेंज करना है। तो दोबारा से आएंगे आप व्यूज़ पर, फिर दोबारा से इस पर क्लिक कर देंगे जिससे कि आपका एक्सटेंशन दिखाई दे। बस आपको यहाँ पर एक छोटा सा काम करना है, बस आर ए आर लिखना है आपको।
आर लिख के यस करके ओके। अब आपके पास आर फाइल ये बन चुकी है, इस पर करेंगे डबल क्लिक। डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी सारी की सारी फाइल ओपन हो जाएंगी। आपको जो फाइल ओपन करनी है वो फाइल आप यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। जैसे कि एक फोटो उसके अंदर था मेरे पास, वो ओपन हो रहा है। जैसे मेरे पास ये सी सी एन ए का सिलेबस, इसके अंदर ये सारी चीजें मेरे सामने ओपन हो जाएंगी। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अगर इसी फाइल को दोबारा से आपको किस में कन्वर्ट करना, उसी वाले फोटो में करना है, फिर दोबारा से आप क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज पे जाएंगे, इसका करेंगे रीनेम, राइट क्लिक करके इसका करेंगे इसका रीनेम। यहाँ पे हमें क्या टाइप करना है, जेपीजी। दोबारा से जेपीजी टाइप कर दीजिए तो आपके सामने क्या बन गया, ये एक फोटो दिखाई देने लगा। अब क्या ओपन हो रहा है, एक फोटो। तो इस टाइप से आप कोई सी भी अपनी फाइल आप छुपा सकते हैं किसी भी फोटो के अंदर। तो thank you for watching my video, please like and subscribe my video.